हेलो फ्रेंड्स मैं गुरु भाई हिंदी रैपर तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप से बात करने वाला हूं एफल स्टुडियो 20 के अंदर एंवलप के बारे में क्योंकि बहुत लोगों ने एक सवाल तो मतलब कुछ और किया था पर उससे रिलेटिड यह चीज भी बहुत जरूरी है क्योंकि सब लोग पूछे हैं कि मिक्सिंग मिक्सिंग सब कुछ मिक्सिंग के अंदर ही मतलब बताय जाए तो जरूरी नहीं है कि आप मिक्सिंग कर रहे हो तो आपको मिक्सर नॉब भी खोलना पड़ेगा यह आप स्क्रिन के ओपर देख सकते हो कि यह मिक्सर नॉब है जरूरी नहीं है कि आपको यह खोलना पड़ेगा तो आपको काम करने के लिए मतलब और भी कई सीजों का ध्यान देगना पड़ेगा जैसे कि मैं एन्वेलप के बारे में इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं तो एन्वेलप होता है हमारा यहां पर आप अपने चैनल रहे के अंदर जाओगे तो कोई साउंड मान लो आप तो इसके अंदर हमें मिलता है ज्यादे तर जो हम च्यादा यूस करते हैं वहता है निचैनल करें सिस्टेन और रिलिज यह जो डिले क्वशन हम कभी-कभी करते हैं इसके अंदर पर मोसटले करते हैं सभी दान तो ऑब भी अपने अब यह sound आपके सामने है और यह भी sound है और यह भी sound है तो कोई भी आप sound जो देख रहे हो वो सब envelope के अंदर use हो जाती है कि envelope हमारे को कहां कहां पर use करना चाहिए और कहां नहीं करना चाहिए mostly यह गाने को अच्छा बनाने के लिए या यानि कि जो साउंड मालो तो एक स्टीमट रहा एक जगा पे उसको थोड़ा सा फैलाने के लिए थोड़ा सा और खूबसूरत बनाने के लिए यह काम होता है और यह mixer में भी कर सकते हो आप बिना mixer के भी कर सकते हैं तो मैं किक के उपर जाता हूं तो किक आप सुनेंगे कि ऐसी है कि ठीक है अब इसके अ यह red color का यह button automatic यह on हो गया है तो यह on होना चाहिए अगर आप यह off रखोगे तो यह work नहीं करेगा और अगर आप मैं दिखाऊ हूं आपको clap के अंदर तो आप देखोगे कि यहां पर यह off हो रख है और जैसे ही मैं इस नोप को हिलाऊंगा तो यह on हो जाएगा तो इसी तर होता है हमारा एक स्टार्टिंग पॉइंट जहां से हमारे गाना शुरू होता है जो एक टच करता है ऊपर तक तो यह आपको में एक रफली बता रहा हूं जिससे आपको एक आइडिया हो जाएगा कि समझने के लिए हाँ यह attack है जैसा कि इसका नाम है यह attack करता है hold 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 होता ह है कि कितने देड़ तक उसको hold करके रखना है यानि कि कोई sound है यानि कि मानलो एक CT की आवाज है वह CT के आवाज एकदम से आएगी जैसे तिन तो यहां पर जो आप attack देख रहे हो वह एकदम शुरू से आएगा और जब वह खतम हो रहा है तो वह एकदम से खतम हो गया यानि यानि कि 10 तो वह थोड़ा सा आपको hold करना पड़ेगा यानि कि hold रहे एक जैसी चीज आपको मैं दो चीज के अंदर इस बताने वाला हूं एक बेस के उपर एक नॉर्मली sound के उपर sound के उपर ज्यादा वर्क नहीं करेगा पर जितना उसमें sound में शमता होगी उतना यह वर्क जितना हो सकता है उसके बाद उसका काम होता है कि वह डिके यानि कि नीचे आएगा धीरे धीरे अब वह नीचे आने के बाद सस्टेन पे जाएगा सस्टेन जितनी देर तक वो सस्टेन कर सके जितनी उसकी शमता होगी कि वह रुख सकता है उतना वह होल्ड के जैसे ही होता ह पर वो इतना नहीं होता है जितना hold होता है hold थोड़ा ज़्यादा देर तक रह सकता है और sustain थोड़ा सा down होते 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 दूर तक जाता है और उसके बाद आज़ता है release release वो होता है जैसे कि उसकी एक शमता है जो कि sustain कर चुकिया उतनी दूर तक कर ब consumers करना है यानि कि release दर तक आपको रखनाँ और और कितनी दूर तक यह भी ज्यादा दूर तक पर शोंकता होगी उतनी दूर तक जाएगा तो release हो रहा होता है आप काहीं आपको दिखा सकता हूं यानि कि आपको एक graph में दिखाता हूं जो कि आपको मैं computer पर करके भी दिखा रहा था अब मैं इसके अंदर एक limiter add करता हूं यहां पर एक limiter यहां पर add हो रख है master के अंदर कोई sound play होती है यहां पर मैं कोई clap लगाता हूं तो आप यह देख सकते हैं screen के उपर एक यह sound आई है अभी इसको बीच में आ जाने देते हैं अभी इस चीज को आप ध्यान से समझना कि यह जो एकदम से उपर sound आया ना यह पूरा starting point जो आया है यह उसका attack है और यह mostly जितना आप बीच में देख रहे हो ज्यादा तर जो sound आ रहा होता है ज्यादा तर जो sound होता है वह hold में माना जाता है ठीक है और hold के बाद जो थोड़ा से down जा रहा होता है ना वह sustain में आ जाता है और जो बिल्कुल आप यह नीचे छोटा सा देख रहे हो यह बिल्कुल एकदम से नीचे जाके और यह खतम हो रहा है यह बिल्कुल नीचे टच कर रहा है तो वह release माना जाता है तो उसको release बोलते हैं यह आपको बहुत जगा पर आपको काम आने वाला है अब इसके अंदर मैं आपको practically करके भी दिखाता हूं अब यह एक sound है ठीक है यह बेस है अब मैं यह delay से काम करता हूं delay का आपको पता ही होगा mostly की delay होता है किसी आवाज को गूंजना डबल करना ठीक है पर इसके अंदर जो delay है वह वैसा delay नहीं है वह थोड़ा सा late करना भी ह एक दम से जस्ट सेकेंड शुरू होने वाली थी वह कम से कम कुछ मिली सेकेंड थोड़ा लेट हो जाएगी जैसे कि मैं इसको play कर रहा हूं और इसके अंदर पहले मैं लगा जेता हूं ताकि यह बार-बार यह प्ले हो अब जैसे यह प्ले होगा यह अब एक चीज नोटिस करो यह धीरे से उपर आ रहा है एकदम से अटैक निकर रहा है अगर आपको अटैक चाहिए तो यह अटैक वाले आपको चेड़ना पड़ेगा अटैक लाने के लिए आपको पूरा पॉइंट यह वला आगे करना पड़ेगा तो अब सुनते हैं अब लग रहा है कि किसी ने अटैक किया है मारने की कोशिश की है किसी चीज की ओपर तो वो सांड निकल के आ रही है अब आप देखोगे यह जितना यह होल्ड हो रहा है यह चीज अब होल्ड पर आते हैं अब होल्ड को अगर मैं कम करूगा तो एक कम देड़ तक यह भूम भूम कर रहा है इसको थोड़ा बढ़ा देता हूं फुल कि इसकी इतनी शमता थी इसलिए यह इतना प्ले कर रहा है अगर में इसको और ज्यादा कम कर दूगा अगर अगर आपको लगता है कि इससे संट है तो आप चैक भी कर सकते हो लिमिटर के उतर आप देख सकते हैं इसके अंदर अब मैं यहां से दूसरी चीज चेड़ के दिखाऊंगा इसके अंदर मैं इसको यहीं पर करता हूं अब आपको यहां पर रिजल्ट दिखाई दे रहा होगा नीचे भी जो मैं उपर करता जा रहा हूं वैसा ही कुछ मिलता जूलता रिजल्ट नीचे मिल रहे हैं जैसा आप ग्राफ यहां देख रहे हो वैसा ही मिलता जूलता ग्राफ नीचे भी बनता जाएगा अब आप जीरे नीचे से जाकर ऊपर गया हो अब मैं होल्ड थोड़ा ज्यादा करूंगा अब आप दीचे भी ग्राफ देख सकते हो जितनी इसकी शम्ता थी उतना यह होल्ड थोड़ा सा आगे गया है यानि कि वो जो चौंच थी यहां डिफरेंस देख सकते हो पहले होल्ड नहीं किय क्या रहता जब मैंने होल्ड शुरू किया तो यह होल्ड थोड़ा सा दूर तक गया है उसके बाद अब मैं डिके को यूज़ करता हूँ कि अब डिके के अंदर आप देख सकते हो यहां पर एक चोंच सी नीचे बनी भी आ रही है समझ रहे हों तो यह डिके के अंदर एक चोटा सा एक गैप जो है वह पैदा कर रहे है अब इसको मैं खतम करता हूँ अब यह होल्ड पूरा और यह पूरा नीचे जाके ऊपर आ रहे हैं आपको यहां से डिफ्रेंस पता लग रहा होगा मैं इसको स्टॉप करता हूँ कि आप यहां पर देखेंगे कि थोड़ा सा ऊपर है और बाद में थोड़ा ज्यादा नीचे हो गया यानि कि इनका डिस्टेंस और इसका डिस्टेंस थोड़ा सा फरक आ गया है तो इससे आपको अपने पता लग जाएगा यह छोटी छोटी स्क्रीन के अंदर आपको ज्या साउंड के अंदर तो यह ज्यादा अब मैं इसको कम करके ही आपको बता पाउंगा कि यह क्या ंतर आता है क्योंकि जिस साउंड की जितनी लैंन्थ होगी वो उतना ही सर्वाइव कर सकता थे विससे जादा नहीं करेगा यह तो यह चीज भी आपको समझनी पड़ेगी अब इसके अंदर मैं सस्टेन थोड़ा सा बढ़ाता हूं अब आप देख सकते हैं कि यहां पर स्क्रीन के अंदर यह पहले कैसा ग्राफ बन रहा था अब जैसे ही मैंने इसको शुरू किया तो यह वापिस पहले जैसा कुछ-कुछ होने लगा है और बीच में बदलाव आया है तो आप शेयर को थे रहा था आप देख सकते हैं यह चेंज का अभी और यहां पर मैंने छोड़ दिया तो ऐसा हो गया तो इसके अंधर आप दुबार को मैं कर के दिखाता हूं कि यह भी बंद कर दिया है इसीरी वह जगह 002 होगी है अब अगर स待को नमोल्गा जैसा कि मैंने पहले इंपताया था ये भी hold जैसा होता है पर ये hold नहीं होता है ये बात आपको ध्यान रखने पड़ेगी जैसा कि हम दूसरी चीज में भी बात करते हैं गेन और वोल्यूम सेम नहीं होते हैं पर थोड़ा-थोड़ा मिलता जुलता वर्क करते हैं पर एक्चुल में गेन और वोल्यूम सेम नहीं होते हैं उसी तरह से होल्ड और सस्टेन भी सेम नहीं होता है होल्ड अपना होल्ड होता है और सस्टेन सस्टेन होता है और अब आते है रिलीज की उपर रिलीज अभी फूल हो रखा है इसलिए आपको डिफ्रेंस पूरा पता लग रहा होगा कि यहां स्क्रीन पे आप देख सकते हैं पूरा कर्व ले रहा है यह डाउन लिफ्टर की तरह से ठीक है यहां से अप लिफ्टर हो रहा है और यहां से डाउन में जा रहा है आप इसकी शेप से ही पता लगा सकते हैं अब आप देख सकते हैं अप और नीचे अप और फिर नीचे अप फिर नीचे यह उपर नीचे हलका हलका होता जा रहा है तो उससे आपको पता लग रहा होगा कि रिलीज कैसा है यहां आप लाश्ट में से बंद होने वाला तो यह साउंड जो वेव इसके अंदर आप देख रहें स्क्रीन के उपर लिमिटर में तो वह भी एकदम से बंद हो जाएगी चलिए वह भी सुन लेते हैं कि अब मैं स्टॉप करने वाला हूं आपको पता लग जाएगा जैसे मैंने रोका वहां पे कट लगा आ गया आप आपको पता लग ज्याओ करना पड़ेगा जितना subjects कि करोगा आपको पता लग जाएगा स्टॉषे एइसे के अंदर ही काम कर आती है एंविलप के अंदर इसमें इक तरक दूसरा बदल भी जाता है जब आप एक चीज को चेंज कर देती हो इसके साइड या आप एक option देख रहे हो यह चीज तो यह एक waves है जो कि waves आपको shape बदलती मतलब गाने की shape बदलती है यानि की थोड़ा चरचरापन सा लाना है थोड़ा smoothness लानी है तो उसी साब से उसके अंदर काम करता है अगर आप sign wave के अ इंसान को जल्दी नहीं चुपता है और चुपता भी है तो इतना ज़्यादा harm नहीं करता है और जितना ज़्यादा आप इधर जाते जाओगे यह जितना टेड़ा मेड़ा बना रहेगा जो shape के अंदर होती है उतने ज्यादा आपको दिक्कत करेगा उसके side में भी आप इस और यह सब भी दे रखे हैं mode x mode y यह चीज़े हम आगे बात करेंगे तो इन चीज़ों को आपको ध्यान रखना पड़ेगा और pitch enable भी आपको ध्यान रखना यह सब चीज़े on होनी चाहिए तब ही जाकि यह अच्छा work करेगा अब इसके अंदर मैं बताने वाला हूँ अगल कि पर कमेंट आते हैं भाई इतनी बड़ी वीडियो मत बनाया करो पर यह ज्यादा वीडियो बड़ी बनाने से ही आपको समझ आएगा चोटी वीडियो के अंदर निचीजों का काम होता ही नहीं क्योंकि यह चीज़े हमें भी नहीं पता होते कि आगे computer पर क्या result अनलाने व जाए या कुछ और हो जाए तो हमें भी नहीं पता होगा कि यह क्या रिजल्ट लाने वाल है हम भी चुप-चाप करेंगे चीजों को समझेंगे उसके बाद आपको बता पाएंगे और पर वर्क ऐसे ही होगा जो चीज आपको मैं बता चुका हूं तो इन चीज के अंदर आप क्या थोका देना सच तू कसम का साइड में जर्च मैं भी सोचा बूल जाओं लड़की बहुत जादा घर्च पर बहुत पुराना रिलेक्शन मेरा कैसे उसको छोड़ दू उसका मेरी लाइफ में पिछले साथ साल दर्ज विर सैटिंग कराई जिसने बाते बनाई चल दू वल्ला मुझे जाड़ ना की लड़ाई ना की बनाई